हम क्या कर रहा है ? U into N U एक क्या मेटर पर सकड, N क्या है सकड तो जब तू multiply कर रहो U into N तो minus U into क्या कर रहे है ? 1 तो 1 भी क्या है ? सकड तो यहां कौन multiply में है ? 1 जो क्या है ? 1 क्योंकि 1 को लिखने का कौई मतलव ? मैं यह कहना चारा हूं बस कि जब आप प्रूप कर रहा हूं देखो ना यू के साथ पॉन है वन यह वन क्या है सगें और सब्सक्राइब ने तो यह आपको देखता नहीं है वहाँ पर बट ध्याण रखेगा कि चली देखिए आज क्या पढ़ेंगे सबसे पहले यह पढ़ा चुका हूं क्या है उसके बाद उसके प्रॉब्लम्स करेंगे फिर क्या पढ़ेंगे रिएक्शन टाइम और स्टॉपिंग डिस्टेंस फिर क्या करेंगे मुझे लगता आज यहीं तक समय हो जाएगा कि उसके बाद क्या मोशन अंडर ग्रेविटी चलिए सबसे पहले डिस्प्लेश्मेंट इन एनथ सकंड बहुत ही कंफ्यूजिंग तुम्हें पता है इसमें प्रॉब्लेंस बनते हैं और जब प्रॉब्लेंस बनते हैं तो अक्सर हम क्या करते हैं गलत सोच लेते हैं अगर मैं आपसे कहूं कि डिस्प्लेश्मेंट इन फाइब सकर्ण डिस्प्लेश्मेंट इन बलत सेम है या अलग अलग दोनों बात क्या है अलग है पांच सेकंड का मतलब हो जीरो टू फाइब सब और फिप सकंड का मतलब होता है चार से लेकर के पांच सक्ड बस यही समझे लाए यह difference है, कभी बोला आपसे displacement in 5 seconds, तो 0 से कहां तक, 5 seconds, displacement in 5th second, 4th से 5th, बोलो से यह क्या, ठीक है, तो इसका मतलब है, अगर मैं आपसे कहूं, 1st second, क्या कहूं, इसका मतलब क्या समझोगे, 0 to 1, 1st मतलब 0 से 1, 2nd मतलब, 1st, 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 1 तो इसका मतलब हो गया, n-1 to n second, बोलो सही है क्या, तो बस तुम खुर बताओ, मुझे displacement कौन से second में चाहिए, तो क्या लिखना सही है, displacement in nth second, क्या लिखों, displacement in n second, मैनस कर दो, displacement in n-1, क्यों, तुम भी तो quiz नहीं दिये हो, कब दोगे भीया, तुम अभी आयो ना, quiz दिये थे, तो कब दोगे, देखिए, displacement in nth second, आपने क्या बोला, n-1 से, तो बताओ, displacement in nth second, क्या लिखोंगा, अब बच्चा सोचेगा, sn-1 लिखाए, master, minus sn कर देंगे, ऐसा होगा, क्या, नहीं होगा, क्योंकि तुमने बोला, nth second, तो nth मतलब 5th माल लो, तो 5th कहां से, 4 से लेकर, तो displacement कितने सेकंड में, 5 में, और 4 में, दोनों का क्या लोग है, minus करोगे, तभी 4 से कहां के बीच में आएगा, 5, कितने सेकंड का gap है, एक सेकंड का, तो देखिए ज़रा, यहाँ पर हमने ये लिखा, अब बताओ, माल लो, ये कार है, ये U क्या है, इसका है, U मेटर पर सकंड से जा रहा है, और acceleration कितने है, A, बोलो सही है, तो बताओ, इसका SN क्या लिख होगे, U into N, plus half A, U T plus half, A T square, इसका बताओ, ये acceleration A से, और इसकी भी रफ्तार क्या है, U से, बट इसके लिए हम निकाल रहे है, SN minus 1 के लिए, इसके लिए, बताओ, SN minus 1 के लिख होगे, U N minus 1, plus half A N minus 1 होगे, क्या रखके, पुट पुटा के मैनस कर दे, जिरा बताओ, क्या होगे, U into N, plus half A N square, मैनस कर रहा हूँ, मैनस कर रहा हूँ, खोल दे रहा हूँ, एक बार में, U N, minus U into, बोलोगे, A, plus half, एक बार में कर रहा हूँ, A minus B का, लिख दूना, A square, plus B square, minus 2 AB, जिरा इसको लेको, क्या बना, half A N square, minus plus, minus, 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 minus plus, क्या लिखो, N square, minus, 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 A, बोलो से यह क्या, U N से, half A N square से यह गया, क्या बना अपने पास, U, सुनो, इन दोनों में क्या कॉमल लेंगे, half A, तो देखो क्या बना, U, plus, half A, 2N minus 1, यही है, displacement in N second, यही है, displacement in N second, आपको proof से कोई मतलब, नहीं है, किस से मतलब है, formula से, बट फिर भी मैंने आपको करके दिखा दिया, क्या रटा होना चाहिए formula, displacement in N second मतलब होता है, U, plus, half A, 2N minus 1, U, plus, half A, 2N minus 1, अब यहाँ पर, important बात है, पहली चीज़, पहली important बात है, ज़रा बताईएगा, यहाँ S क्या देता है, distance या displacement, जीवन में हमें सा याद रखेगा, S क्या देता है, displacement, पहली important बात, S gives displacement, दूसरी बात, क्या यहाँ पर, क्या यहाँ पर, N, fraction में हो सकता है, जैसे 2.5, 3.5, हो सकता है क्या, या integer में होगा में सा, 1 second, 2 second, 3 second, 4 second, 1, 2, 3, ऐसे होगा, या fraction में हो सकता है, 2.5, 3.5, integer ही होगा, fraction भी हो सकता है, कब हो सकता है fraction, N, integer हो यह जरूरी, नहीं, बस सुनिएगा, fraction में हो सकता है, 2.5 भी हो सकता है, लेकिन, gap कितने second का होना चाहिए, 1 second का, 2.5 से कहाँ पुछादा सकता है, 3.5, कभे भी 3.4 के लिए यह नहीं लगेगा, 2.5 से 3.5, समझ गया क्या, 1.5 से 2.5, gap कितने का होना चाहिए, एक सकंड का, N, integer हो, जरूरी, नहीं है, लेकिन, gap कितने second का होना चाहिए, gap, एक सकंड का हो, तीसरी important बाद, देखो ज़राइच को, क्या कहता है, कौन, dimension का rule, principle of homogeneity, LHS के हर टर्म का dimension, RHS के, हर टर्म के dimension के क्या होना चाहिए, जरा इसको देखकर बताओ, क्या यह सही लिखा है, देखना जरा, displacement का, मातरक, यूनिट बताओ, मीटर, यू का बताओ, मीटर, इसका बताओ, मीटर, पर सिशन, बोलो, और यह तो कहीं से सही नहीं है, और अगर कोई चीज dimension incorrect है, तो equation ही क्या है, इनकरेक्ट है, जरा देखो इसको फिर से क्या कर रहा हो, अगर यह equation सही है, तो LHS का हाई term का dimension, अरचेस के high term के dimension की क्या होना चाहिए, बराबर, इधर तो displacement है, तो क्या होगा, मेटर यहां किया है यू का क्या होगा Bears एंटो एक है यहांपर एंट मेटर पर सेकन्ट क्वेट यहां यहां तो मेटर है क्वेशन सेह modular है बता वह तो मुझे यही तो मिरा सवाल वह तो अलग बात है कि तुम पढ रहे हो तुम पहले से पता है अभी तुम नहीं बच्ची होती बिल्कुल कुछ बिलकुल नहीं पता होता अगर उनको ये फर्मॉला उनको ये फार्म्मॉला पता है तो सुसे ओ विखता कैसा fired sadly इंकरेकれield वेट होता क्या है अगर सोचो यही सवाल उस्ने यह पूसीन दे दिया हो चार अनमें से पुषथा कौन सा अतो ड्यंकरेक्ट में बहुत सारे ब्च बैकर करे डैंल क्या वटा दिते Montev a बताओ खुद से जब तुम यहीं नहीं बता पारे हो कि नहीं बिल्कुल यह सही है देखे ज़रा द्यान से आप एक चीज नोटिस नहीं कर रहे हैं बार बर यू था ना यू के साथ कौन मल्टिप्लाय था वन सकंड हम क्या कर रहे है यू इंटु एन यू एक क्या है मीटर पर सकंड एन क्या है सकंड तो जब तुम मल्टिप्लाय करो यू इंटु एन तो मैनस यू इंटु क्या कर रहे है वन तो वन भी क्या है सकंड तो यहां कौन मल लिखते हैं नहीं है तो कि 1 को लिखने का कोई मतलब फिर से सूर यह मैं क्या कहा रहा हूँ आपको चमा काई मैं क्या कहना चाहरा था मैं यह कहना चाहरा हूँ बस कि जब आप प्रूप कर रहे हो देखो ना दिखते हैं तो यहां पर कौण बैठा है वगैं कि यहां पर कौन बैठा ऑएं यह से मीटर पर सकंद in two seconds अब देखो क्या हो गया मीटर अब फिर से जहाँ देखो यहाँ भी मल्टिप्ला में कौन वेठा है बंशेकन तो अब देखो जरा मेरा पर सकंद क्यों इसक्वार इंटू एक सकंड इसका याएगा और है सकंड समझ गए तो बिल्कुल क्या है डामेंसली करेक्ट है तो दिखती कैसी है यह दिखती डामेंसली इनकरेक्ट है बट होती समझ गए क्या आज के बात आपको इन में से क्या जाद रखना है यह फॉर्मुला और यह तीन इंप्रेंट कि एस कभी भी डिश्टेंस के लिए निगाएं किसके लिए निकालेंगे डिस्ट्रस्माइब यह यहाँ पर कुछ भी हो सकता है 2.5 गो सकता है 2.75 गो सकता है लेकिन ध्यार नखिए गैप कितने सेकंड का होना चाहिए एक सकंड तीसरी चीज़ डिखती कैसी है डैमिशली इनक्रेक्ट बट होती कैसी डैमिशली और क्यूंकि यहाँ पर मुल्टिप्लाय में कौन चुपावा है वन सेक्ट अच्छ अब यहाँ पर कुछ इंपोर्टन बात कि अभी तक इतने बार हमने क्या पड़ा आगर एक्सेलेशन क्या हो जाए क्या हो जाए क्या हो जाए कौन-कौन सा एक्वेशन वेलीड है वी वराबर यू प्लस एटी एस बराबर यू प्लस हाफ एटी स्कूर और बताओ वी स्कूर बराबर यू स्कूर प्लस टू इस वैसे तो यहाँ क्या लगा देते हैं मौन समझगे क्या है शौथी एक्वेशन अभी पड़े डिस्प्लेस्मेंट इन एनफ सेकंड यू प्लस हाफ ए टू एन मैनस वन भाहिए इसको खून में बसा लेजिए जितने लिखराओं एक होता है बटा वी एवरेज क्या होता है आप ऐसा अगर एक्सेलिशन क्या है कॉंस्टेंट तो वी प्लस यू बाई क्या लिख सकते हो टू अच्छा शिक्स्त यादे डिस्प्लेस्मेंट बरावर क्या लिखतो हूँ वेलिशिटी इन्टू टाइम तो यहाँ पर अगर तो आप यह भी लिख सकते हो कैसे वेलिशिटी इन्टू टाइम लेकिन वह वेलिशिटी कौन सा वाला वी एवरेज वाला लिखोगे तो आप इसको क्या करतोगे वी प्लस यू बाई टू यह प्रूफ होता है इसका मैं करनी रहा हूं कोई मतलब का है नहीं बस आपको लेकिन ध्यान रखेगा अगर कॉंस्टेंट है और आपको लगाना है क्या displacement बरावर वेलिशिटी इन्टू वेलिशिटी इन्टू टाइम तो ध्यान रखेगा इस वेलिशिटी में वी एबरेज आएगा क्या एगा और वी एबरेज का फोर्मूला क्या होता है वी प्लस उठा रहा हूँ एक-एक सवाल बहुत इंपोर्टन है कि पिट कर लिजिए इस फोर्मुले को इन्हीं पर सवाल होंगे अभी एक बड़ देख लिजिए इन्हीं पर सारे सवाल होंगे देख लिजिए क्या चलिए आगे जब आगे है बताई अगा था इस अदो कि अधिए अधि चलाओंगे तो बहुत अच्छा लगेगा अजका लिक्षर बरनागे तो अपर पाइब नहीं भी आरा कोई बात निंगा लगा के फोमले यूज करो हाथ चला वह बहुत इंपोर्टेंट आप आप सिंपल किसका किसका पुछा इटा डिस्प्लेस्मेंट इन शेकंड अपॉर्मेंट इन अथ सेकंड बोलो और दोनों बात सेम नहीं है दोनों बात क्या है अलग अलग बताओ सिंपल डिस्प्लेस्मेंट इन सेकंड यह एन सेकंड है और यह एन न सकेंड है क्या होगा यह पहले में लिख देता हूं अपॉन में क्या लिखेंगे यू प्लस हाफ ए टू एन मैनस दोनों के लिए फोर्मुला होता है अब देखो सुरुवात कहां से हुआ है यहां भी यह क्या हो जाएगा तो उपर देखो क्या बचा हाफ ए टी यहां पर कितना सिकड़ माने हो तो उपर क्या लिखोगे एन इस अपॉन में यहां पर बताओ हाफ ए टू एन मैनस तो सिंपल आंसर क्या है एन स्कॉर वार टू एन मैनस मेरा मक्सद यह है बताने का यह सवाल एक इंपोर्टन रिजल्ट के तरह रटा जा सकता है सोचो मैंने आपको बला डिस्प्लेस्मेंट पांच सेकंड में और डिस्प नों का क्या बताओ रेशियो क्या है रेशियो डारेट रखो पांच का स्कॉर पचीस अपॉन में दस मैनस एक नौ पचीस वट्टे लेकिन अगर यह आता है तो आप अगर नहीं भी याद रखोगे तो आप इससे स्वाल कर रहोगो चुकि मैं यहीं का हूं तो मैं यहीं र स्वाल करवाना नहीं था अगर आपको का रिजल्ट याद हो जाए ये वाला तो भी बहुत अच्छी बात कि चलिए नेक्स स्वाल कि खुद से चॉल करेंगे सारी स्वाल चलिए कि कि चलिए बते जाए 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 कि चाए कि फॉल बात है कि सब्का गया अग्या क्या इस पूर्ट सब्सक्राइब नई पहले अंतर समझे एक सटेंड दो सटेंड यह सिंपल वालत के लिए इसको देखे जैन में आता है क्या यूटी प्लस आपेड इसको लगा हूंगा यह लगेगा वो तब लगेगा फॉर्स अगेंड थाट होगा तो एक सकंड में बता दीजें खटाक से कहां से स्टाट किया है रेच से तो यू तो क्या होगा जीरो सिंपल के लिखेंगे हाँ ए बोलोगे तो एक इत्ता हो गया तू और सुमों करीबो करवाने का यह सब सभाल है इसकां से रटा होना चाहिए यह तुम्हें पता है वन इस्टू फोर इस्टू नाइइस्टू दो जार तैस में सभाल आये होगा है इस बार नहीं पिस्री बार चार ओप्शन में से कौन-क यह स्कुर्ण किता हो गया रहे मैं तो ऐसे लिख लेता हूं ताकि आपको दिख रहा होगा असानी से आगे सॉल करो क्या बहले एस्टू एस्टू का रिचियो यह लोगे तो क्या दिखेगा वान इस्टू आपको वन ने फॉर टाइमस एवर तो क्या बनाव नहीं लेकिन स एस्टू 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 एस्ट्री एंड सॉल तो बताओ कैसे लिखो वन इस्टू फोर इस्टू अगला क्या यहा कॉन होता है रहा है अगला इसको लिखते हैं 1, 2 का स्कार, 3 का स्कार, 4 का स्कार तो यह याद रखेगा 9, 16 अगला 20, and so on तो यह आपको याद रहाँ चलिए इसको देखोगे तो कैसा दिखेगा 1 का स्कार, 2 का स्कार, 3 का स्कार, 4 का स्कार पता है मैं यह क्यों करवा रहाँ, क्योंकि जब मैं आगे चलकर, motion rate में drop करूगा तब भी वहाँ पर रिच्व पुछा जा सकता है, displacement in 1 सगेंड, क्योंकि जब drop करूगे तो दीवरा परी कवाण है, जी क्या है, constant, फूली सारी क्यों कोई जिक्कर, ऐसे घर क्या आप ऐसे करें, सारे निकाल सकते हैं, अगला सब, लाइट से ले गई है, पैटा यह वाली बल्व, यह वाली लाइट बनकर तो, जब तक लाइट में जाते हैं, कि हजार हजार वॉट का है तो, सुमर जाना पीछे, चलिए नेक्स सवाल, आंसर चाहिए, बिल्कुल बेसिक से उठा रहा हूँ, किता टैम हो गया, है, है, बस बीना पेंच लाइच वाल होगा, यह वाल को, पता नहीं क्या सोचने है बाइच, इस सिंपल है, बीना पेंच लाइए, खुछ सोचो, क्यों बीना पेंच लाइए, बताओ क्यों बीना पेंच लाइए, कौन सा वाला यूज करो, देख लिए, चमका ही नहीं, यही है बहिए, अब ज़रा चेक करो, सब कुछ भई है, अब्जेक्ट मूज, पचास मेटर कितने सेगंड में, एन सेगंड है, एन सेगंड नहीं है, तो सिंपल तुम्हें पता है, देन फाइं डिस्प्रेश्मेंट ही, ट्वेंटी सेगंड, तो यह अगला वाला ही तो है, S1 आपना S2 का रिशा क्या है आएगा, 1 सिट्डू, 4, 1 सिट्टू, S1 कितना है, 50, S2 पता करना है, तो S2 कितना है, 200 मेंट, नहीं तो तुम सॉनल करके देखलो आंसर भई, ठीक है भई है, ठीक है यह समझाया ना पक्का एक सेगेंड दो सेगेंड तीन सेगेंड ऐसे अगर है तो सब्सक्राइब अब रटा हुआ है तो डारेक्ट भूल जो समझ गये ना वर्ना आप क्या लिख होगे फिर से इस बार कौन सा फर्मल लगाएंगे पहले इसको देखतेंग बता हूँ सकंद प्लॉस ऐसे करके थर्ड इनका क्या लोगे पृटा रेश्यू और वो रेश्यू सबको याद होने चाहिए उद्दे की बात यही है बताव क्या होता है रेश्यू फर्स्ट अभी इसने बताया चैयन सा कर दिया इसने थर्ड एंड सौन क्या होता भी यह वान इस्टू थिरी इस्टू फाइब इस्टू सेवन इस्टू नाइन इस्टू यह पिछले वाले से भी बहुत इंपोर्टेंट है कि जब मैं नल वाला प्रॉब्लम करा रहा हूंगा तो बोलूंगा सगेंड रॉप फर्स्ट तो सगेंड समझ में आना चाहिए आपको क्या है उनके डिस्प्लेश्मेंट का क्या पूछा जाएगा रेशियो क्या पूछा जाएगा तो यह याद मैं और कभी-कभी डारेक्ट भी तो नाइन इस्टू पहले एक सेकंड में कित्ता गिरेगा हो पांच मिट्र सुरी वन इस्टू फोर इस्टू इस तरीके जाएगा अगर मैंने बोला पहले सेकंड में पांच है तो अगले सेकंड में होगा पांच हो के बीस जैसे अभी 50 था तो क्या हुआ था दो सो यह टू इंटू पहले सेकंड के लिए क्या रख दो बोलो यार आप रेस्टू ले लोगे आंसर क्या गाएगा वन इस्टू त्री इस्टू फाइश्टू इस्टू गर्मी लग रही है ओके अगला स्वाइग अभी बताया अब नहीं किये तो मूत हुकर दूंगा पिस बीना चला होगे पिसले से हैं है फॉर्स टेंड्स सेकंड में पूछाए और डिस्प्रेश्मेर नेक्स्ट 10 सेकंड करें फॉर्स्ट मतलब फॉर्मुला कौन सा खाल किछला माला हैस फी सी क्या लगे गहां बताओ वान इस्टू थी वान इस्टू टू में स्टू फ्री देखो तो यह देखते हैं फर्स्ट वान इस्टू थ्री फर्स में किता है एस्टू किता हो जाएगा दो सुन चालिस थीक है भी यह है भाई बहुत कंफुजन होता है एक सेकंड दो सेकंड और फर्स सकेंड खड़ देख लेजे जा के घर में अच्छे सॉल्व किजएगा दुबारा वापस चलो बता दुआ से बस यही तुम्हें चालता था यूजीर वही गया सन्नाटे मतलब जो चल रहा है अग्दम भीड़ गया उसी के साथ यहां यू देखिए वह सारे तब लग रहे थे जब यू क्या था जीरो अब सिंपल लगाई यह फॉर्मूला यही तो समझें पहले कितने सब्सक्राइब पूछा है तो कौन सा वाला स्थ्री सिंपल यू टी प्लस आगी लाइंट विटाश्टू यू टी प्लस हाफ 80 स्कोर यू टी प्लस हाफ 80 स्कोर बतागी क्या रख्डू दो इंटू तीन प्लस हाफ इंटू 10 इंटू किता मिटर आरे रही 51 आरा ना और ऐसी एस थर्ड में थर्ड के लिए कौन सा वाला यू प्लस हाफ हाफ ए 2 एन मैनस यू किता है 2 प्लस हाफ इंटू प्लस हाफ इंटू प्लस हाफ इंट पांस दंपचास प्लस पच्चीस दो 27 मीटर बोलोगे क्या क्या अंडरलैंड करने वाली बात थी इस बार क्या गिवन है यू जो अभी तक आप पढ़े थे वो ड्रॉप वाली केस में सुनना यह बुद्धी चमकनी चाहिए जब मैं मौशन अंडर क्रिविटी पढ़ा रहा हूंगा तो यह काम मैं सिर्फ जो अभी तक पिछला वाला काम था वो किसमें कर सकते थे ड्रॉप वाली केस में अगर बॉल को ऐसे रप ठेके तब ऐसा काम नहीं कर सकते तो इसलिए ध्यान रखेगा वह सारे फॉर्मले तभी आप जो रेश्योर एट वो तभी ए जब क्या है ड्रॉप का कैसा है मतलब या उसमे इसमें समझो Ce ओर जोंटल में पार्टिकल कब से स्टार्ट कराया रेष्ट से कैसे स्टार्ट कर रहा है यह ध्यान देने वाली बात इना सुने अधर्वाइज आपको सिंपल दोनों का लगलग फोर्मूला यूज करें फोई दिक्कत आगे चले चलो बतादू खटाक्स ये फोर्मूला कोन बताएगा जल्ली सबता जी ये फोर्मूला के रहाँ आंसर कोन बताएगा साथ बताओ किता है अब पता है दो कितना स्वय और बात कर रहे हो तो ये जान के सब्सक्राइब और पता ही चलता है कि सालत क्या करें और बच्चा खूबी क्योशन लिख रहा है कितना है तुम्हें इतना टाइम लगाना ही नहीं था अभी फोर्मूला बताता है एस बराद यू प्लस वी बाई टू इंटू टी यू कितना है छे वी कितना है चब्वीस चब्वीस प्लस बत्तिस बटे दो शोलों लों ने पांच अस्यूं कि देखो बहुत सारे तरीके होंगे इसको करने ऑच अभी हमने आप पर एक फरमूला बताया था देखो यह वाला जानगे करवाया हो कुछ था ने बट जानगे करवाया होटा चुकि पता नहीं चलता और हम टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं यह वाला आपके पास क्या बिल्कुल नहीं है अपने पास रफ्तार में जाना है भीया तो देखते ही आपको खुश्बू आनी चाहिए मतलब खुश्बू वो सॉरी यू प्लस वी बाए टू इंटो टी यू किता है चे प्लस 26 बाए टू इंटो इंटी में ठीक है वरना डारेक्ट आप और भी प्रूब कर दे रहे होगे तो बहुत बार प्रूब करके यह आता है फ्रमुला हम उसको करके यही लाता है करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है आप कर सकते हो बड़ बटा समय नहीं है तो याद रहे डारेक्ट ली अब यह सवाल है यह सवाल का अंसर मैं वेट कर रहा हूं कौन बताता है देखता हूं चलो करो दो मिनिट आप ट्राय कर सकते हूं और यह सवाल ऐसे खूब आते हैं और आपको तकलिप देते हैं वो तो मैं पूरा सॉल करूं गई बट एक बड़ आप ट्राय करें इसको जाले कर दो मैं बटको देखता हैं और प्राय कर रहा हूं का वा मैं वह सवाल कर देखता हैं जा एक है तो जrav ¡해! है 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 इंडिजर में अंसर है एक एक से नौ कोई जल्दवाजी नहीं एक से नौ आंसर है कि तुमारे टैन भी खतम है कि एड़े मैं बेकार बोल दिया एक से नौ सबी टैनल मारता सुकर देते हैं तो अब एक से नौ में बोलोगे तो कुछ न कुछ तो मैच करी जाया है पैसे आया है वाई अध्या है है अध्या है जली बता अब हो चुकाच मोरा मैंस पास आंसर है 6 देखिए सवाल को करें कि एक बुलेट है कितनी रफ्तार से आरा है जब इस प्लैंक को पहला प्लैंक मिला इसको इससे जब बाहर निकल रहा है यह बुलेट तो अपनी कितनी लूज कर दे रही वेलोसिटी इनिसल वेलोसिटी का वन बाइ टेंथ इनिसल किता था उसका वन बाइ टेंथ तो यू बाइ अब यह बुलेट यहां से रफ्तार लेकर निकले बुलेट आई अब बुलेट लूज वन बाइ टेंथ वेलोसिटी आप्टर पासिंग थ्रू अप्लैंक एक प्लैंक से टक्राई पहले यहां से यहां बोलू टक्राकर कितना लूज कर दे रही है अपना इनिसल वेलोसिटी का वन बाइ टेंथ पार्ट कर दिया मैंने अब यह वेलोसिटी से यह कहां मूब करेगी आगे आगे पढ़ो क्या है अब ऐसे जब यह यहां से आई ऐसे कितने प्लैंक तुम लगाओगे जिसके बाद उसकी वेलोसिटी क्या हो जाए तो मैंसे कितने प्लैंक लगाएंगे तो माल लेते हैं बच्चे ऐसे हमें नहीं पता है तो ऐसे कोई एन प्लैंक होगा बोलो मैं जन्रल भी सॉल कर दे रहा हूं और वहीं से अंसराजाए तो कि और बाद में यहां पर गुल्लेट क्या हो जाती है उसकी वेलोसिटी क्या हो गई जिरो बोलो अब यहां से यहां के बीच में ऐसे कितने प्लेंग मालो एन प्लेंग पहली प्लेंग से अपनी रफ्तार का 1 by 10 हिस्ता लूज कर देगी तो कितना होगा 9 यूगा 10 अब यहां से यहां कितने प्लेंग तुम्हें लगाने परेंगे ताकि उसकी विलिश्विटी क्या हो जाए 0 हमने कितने प्लेंग लगा दिये तो बताओ अगर मैं बोला यहां से य प्लेंग के बीच में दूरी कितने नमर प्लेंग है एंड तो बताओ टोटल यहां पर कितना डिस्टेंस हो जाएगा एंड टाइमस अब कुछ नहीं करना है आपको दो बार एक्क्वेशन लगाने एक बार इनके बीच में लगाएंगे वी स्क्वार बराबर बताओ यू तो यू है प्लस टू ए एस टू अब सुनना जब यह टकराएगी इसको रिटाडेशन मिलेगा एक्सेलेशन रिटाडेशन क्या मिलेगा रिटाडेशन तो बताओ यह एक्सेलेशन प्लस कलो यह मैनस का है एक्सेलेशन वन अब एक बार इन दोनों के बीच में लगेगा इन दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में बताओ इतना हो गया वी स्कार बाबर यू स्कार प्लस वी कित्ता हो गया जीरो कि फानल मेंसिटी का करना बुलेट की जीरो कि यू कित्ता है पिटा नाइन यूगर तू माइनस का अब एस एस नहीं है एंड टाइम स्केर अब पता है मजा कहा है यह तो पहली इन दोनों एक्वेशन को सॉल करोगे बस और नीट वाले सॉल करने में तुमारी यह सिखते इसी है ना तुम रब पेज में यह दो एक्वेशन है तुम्हें एन के वेलिव निकाल ल ने यह दो इक्वेशन तुम तो बस यह दो इक्वेशन लिको और सॉल करके देखो तुमसे नहीं होगा फिर मैं स्वाण करूँ हमा तो मैं अच्छा लगेगा देखनाना क्योंकि बच्चा सॉल भी नहीं कर पाता है काम तो खटम हो चुका है खेला है सॉल करने का बस एक व कुछ गलत्य कुशन नी बन गया चेक करना इबाद हम इसको डायेट भी कर सकते थे पताए कैसे तो इजी आपको लगता अगर वहां से यहां के बीच में कर देते तो उससे क्या हो जाता यह तुमारे लिए अभी तो ऐसा ड्रावना सा हो गया है बस देख लो एक बार अगर तुम डायेट यहां से वहां लगा देते तो सिंपल अगर यहां से वहां के बीच में कर दे सुनों इदर देख लो एक अगर इसको यहां से करोगे तो आएगा तो अंसर तब भी बट अगर आप उसको यहां से यहां कर दोगे तो तुम एक कल्कुलेशन से बज बज़ाओ कहां से कहां यहां से यहां से जरह इनके बीच में बत टोटल दूरी अब इनके बीच में कित्ता होगा इसको रोकने के लिए कित्ता दूरी होगा एनस पूरा होगा अगर वो फॉर्मूला इनके बीच में लगा होगे तो बताना क्या फॉर्मूला बना V स्क्वार बराबर U स्क्वार प्लस 2 A S V कितना है 0 का स्क्वार U अब कितना होगा 2 माइनस का A S कितना हो जाएगा अब सॉल्ट करो जल्दी से हो जाना अब ये दोनु सॉल्ट करो लोगा सु क्या एंग जक्त लिया रहा है तुमारा एंगजक्त आया तो एक अब टा कुछ पॉइंठ में आयोगा तो पॉइंच में कभी प्लैंक हो नी सकता चलो हो जो जो इंक कित्व है ति तुमारी एंग्जेट 6 आगी थी मतलब अरे वही पूछ रहा हूँ, एन की इग्जेक्ट वैल्यू कित्ती आई? नहीं पाइब नहीं पाइब अरे यहां से क्या आगया वेल्यू देखो जड़ा इसको से लिए क्या दाओगे? 2A N S बरावर U स्कॉर ठीक है? तो आपने इसको क्या लिए सकते हैं? U स्कॉर वै एन किसकी वेल्यू? 2A S की वेल्यू देखो यहां से, चलो मैं स्वाल कराओ, समय लगा दूग नित्तू यहां से हमने 2A S निकल लिए, क्या निकल लिया? वो कित्ता मिल जागा? U स्कॉर वै एन यहां से 2A S बताओ कित्ता मिल जागा? यहां से, मैनस का है तो इस चल लिए का हो जाओगे? तो u square minus 9 u square by sorry 9 u by 10 का ओके अब इन दोनों को let's say 1 और क्या बोल दिये 2 अब solve कर लो दोनों किसके बराबर है दोनों किसके बराबर है 2S के दोनों को बराबर करतो होगे तो कर दो equate कर दो first and second वो कित्ता होगे भाई u square minus 9 u square by 10 बराबर ही कित्ता बनेगा यह बराबर ही कित्ता बनेगा है अब यहां से देखो कित्ता है अब यह क्या होगे 100 u square 81 u square बराबर u square by n 100 means 81 गया 19 u square by 100 बराबर u square by u square से उसका निप्टा दो तो 19 n बराबर 100 तो n बराबर बिटा 100 बराबर 9 by 9 यह आ रहा है उनीस पच्छे 95 फाइब पॉइंट है वन वन गास्पर अब प्लेंग तो ऐसा होगा नहीं पांस तो बिल्खुल एक्जेक्ट आया लेकिन पांस पॉइंट वन बन मतलग आधा प्लेंग तो काट होगे नहीं तो उसके लिए पूरा एक और क्या यह प्लें प्लेंग चाहिए तो यहां पर टोटल इसको किस पो लीख दो नहीं तो कितने प्लेंग चाहिए यह को अ हॉआ है को यह सवाल आता है फिर से उच्छा हमने बोला म him charismatic 5S कि अ लगाओ कि उसकी वेलिशेटी क्या करनी है तो हमने बोला यह पूरा अगर हर एक प्लेंग के बीच की तूरी कित्तु है एस पूरे ऐसे कित्ते में चाहिए एनस तो एक बर हमने इन दोनों के बीच में लगा दिया बोलो और एक बर इस फैस्ट और लास्ट की बीच में लगा तो ही आग से ठीक है क्या थाइप पॉंट जो भी है यह सवाल सॉल करके बते है इसको सॉल की अच्छा सवाल है मुझे ठन लगा दिया इसी में एक तो यह वाला बंद करो इसे वाले का दोको श्याल अच्छा सवाल है फिर से एक रिजल्ट ही है मॉडूल दे दिना कोई इसके आंसर आपको रटे होने चाहिए और आपको ऑप्शन में चाटने को मिल सकते हैं आपको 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 आपका रिए आसलबको आपको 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 आपी या लट्कराऊर दे ने मेडे आपको कि इस अफ जाज़ तो बता दो अज़ बंकर दू के इवल अब यह वाली वाली वी बंद कर दो पुटा मेरी कुदालत खराब कर दीश अबस एक पिछे सेल इसाथ कर दो अच्छा सिम्ला है का इसी कर रह अगा आगया है हम दो चलो को संब देरता हो देखता हूं संब पर पहले पड़ भूब अब पार्डिकल मूच वीच इकोंस्ट इसलेशन फरूं है सब्सक्राइब कितने टाइम में दन्फाइंड थे स्च्डिक्राइब गवर कर रहा है और कितने टाइम में धन फैन्ट अटैम पू तो बना लो कि पूरा डिस्टेंस किता अभी या कितने टाम में कवर कर रहा है तीट है पहले इतना सा रीड क्या हूं पताओ किसी कोई तकलिप अब आगे पड़ो देन फाइंड रेशियो अब टाइम फोर फॉस्ट हाफ डिस्टेंस पहला हाफ डिस्टेंस बोले तो एस बाइटू बोलो यार तो यह कितना हो जाएगा एस बाइटू देखो अगर क्वेशन पड़के आपने फीगर बना लिया तो आधा काम वहीं खत्म ह यह कोई टाइम कितना सकन लेगा टीवर अधार रेशियो ऑफ टाइम फोर फॉर्स्ट हाफ डिस्टेंस यह टाइम क्या होगा और इस वक्त इसकी रफ्तार क्या है वहीं जीरू पहले तुछ नहीं समझो दोनों आधे आधे डिस्टेंस में क्या एक्वल टाइम लेगा नही क्या शुरूबात कहां से हुई है जीरों से यह बढ़ते-वढ़ते एक्सलेशन थिए क्या करें रसकी और अवbellが यह टीवन टाइम बाद इसके अपास रफ्तार आ चुकी होगी तो यह वाला टाइमीं यह वाला डिस्टेंस में टाइम किता लगें कुछ अलग लगेगा तो इसको क्या बोल देंगे है कि एस बाइटू ही कवर करेंगा लेकिन किसी है टी टूट है कि पस अब दिमाग लगाओ दो एक क्रेशन बनाने हैं पहले तो कहानी रीड करके या आपको फिकर समझा नहीं चाहिए इस फिकर में कोई तकलिप है तो आप बता दू अब दो एक क्रेशन लिखने है पूरा यहां से यहां कवर करने के लिए एस बराबर क्या लिखोंगे यू टी प्लस हाफ एक टी स्कोड पूरे एस कवर करने में कितना डाइम ला करा है कैपिटल टी बोलो एस बाइटू कवर करने में यू पहले तो क्या है जीरो मैं इस वाले का कवर कर रहा हूँ यह वालो ओके बोलो यार तो अब बताओ क्या लिखोंगे एस बाइटू बराबर जीरो सिम्पल हाफ एक टी किता है टी ओन का यह टू को अधर चाओ तो मल्टिप्ले कर यह टू से टू तो क्या होगे कैंसल यह भी एस के वरावर है याने तो सिम्पल टी ओन प्लस टी टू किसके वरावर होगा टी के अरे बोलो भाई यह भी तो सोच सकते हो अब यह दो इस क्वेशन है कैसे सॉल करोगे आया अने संद क्या है बताओ रूट टू प्लस वन या मैनस वन हाँ पहला है अच्छा तुम्हें रेशनलाइज करके बता दिया ओक्या चलो दोनों को बरावर कर दो यहां से एस निकाल करके दोनों को बरावर करो देखो क्या रहा है सॉल करके दिखो जरह सॉल करके हां चलो भी यह नहीं तो नहीं आएगा दो एक्वेशन मिल गया आपको सॉल किजिए इसको बताई जल्दी से यहां भी एक मिनट इधर देखना पहले वाली क्या होगा जीरो क्योंकि कहां से स्टार्ट है रहे से तो सिंपल इन दोनों पर ध्यान से दो एक्वेशन मिल सॉल कर लिए और दोनों करेशन लिए झाल आगया वन इस टू यहां करता हो गया हाफ एटी स्कॉर बरावर लिख दूंगा यह टू से टू का इंसल कर दूंगा तो क्या बनेगा ए टी वन स्कॉर बोलो यहां से टी वन स्कॉर करता हो गया बटा टी स्कॉर बाए टू कोई दिक्कत प्रम फर्स और सेकंड तो बताव टी वन कित्ता आ गया रूट लोगे तो क्या बनेगा टी अपॉन में रूट टू यह क्या है टी वन ऐसे क्या निकालेंगे टी टू बताव टी टू को क्या कर दोगे कैपिटल टी में से क्या मैंस कर दोगे टी वन इसल्ग और आहिमा असो ओंपले है या ती वन प्लस टी टू क्या हे एक कपिटल टी ती वन आह चुका है तो हमने टी टू ठीटी यह क्या कर दिया क्या तीन कि ऑखो को सबन बन आए यह समझाशे यह तमये का अ क्रेयरस अ आफ़ और क्या है capital T to T 2 के लिए क्या करें capital T में से क्या मनेस्ट गटीइंगे T1 तो कैपिटल T में से मैंनेस कर दिया T1 कित्ता है तो क्या है तो कित्ता होगय हुआ तो यह होगय है और सोचो टाइका लेलू क्या होना रूट 2-1 अपान अब दोनों का क्या पूछा है बस अब खत्म अब खत्म T1 is 2 T1 किता है अपने पास T1 किता है T2 किता है T2 मैनस 1 अपन में मुलू सही क्या रूट टू से रूट टू T से टी क्या अगर इसी हो 1 is 2 रूट टू मैनस 1 अब ये सवाल अगर आया तो तुम वहाँ करने में इसको समय बरबाद नहीं करो इसका आपको रिजल्ट फिर से क्या होना चाहिए याद होना चाहिए ठीक है अगर कोई भी पार्टिकल है यही चीज को मैं कहा बढ़ा सकता हूँ जो आपकी मोडूल में गीवन है ड्रॉप की केस में किसमें केस में है एक पार्टिकल को क्या करते हैं ड्रॉप तो उसका रेशियो आता है रूट 1 इस्टू रूट 2 माइनस रूट 1 तो 1 ही हो जाएगा बोलो भाई तो अगर आप इसका रेशियो लोगे तो आगे का पूर आपको जो रटना है टी 1 इस्टू टी 2 इस्टू टी 3 एंड स्वाण रेशियो होगा रूट 1 को क्या बोल सकते हो वन ही बोल सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात अगला क्या होगा रूट 2 माइनस जब अगला रेशियो लोगे ऐसी चलता जाएगा तो बनेगा क्या सब में प्लस इसमें कर दो एक दो में एक प्लस करोगे तो कित्ता बनेगा रूट 3 माइनस यह बन जागा क्यत्ता यह रूट कहना इस तरीके से एंड स्वाण चलता जाएगा ठीक है वान इस्टो रूट 2 मैनस 1 इस्टो रूट 3 मैनस 2 अगला होगा रूट 4 मैनस इस तरीके से मैनस 3 हो जाएगी एंड स्वाण चलता रहेगा यह सवाल है अगर दो के लिए पूछा तो यह आपको इस तरीके से यह रटा हो तो कोई दिक्कत वाली बात मोशली इस आप में यह रेशियो पूछा जाता है कि बताव यह रेशियो सही अतलब चार्ड आपको देंगे एक रेशियो कौन सा बला एक रेशियो देगा एक फ़र्स एस से थार्ड इस तरीके से ऐसे करके बना करके दे दिया जाता है रेशियो तो कौन सा सारे डेशियो आपको याद होने से नेक्स अब देखो है क्या है आपके पास किश्टापिंग का और बोले तोव सूपिंग डिस्टनस सुनिएगा जो कि तुम्हारे पास है नहीं बट फिर भी मान सकते हूँ है कि देख्या है कि मालो अब गड़ी चला क्या रहे हूँ कि आपने देखा सामने कुछ है तो आपने सोचा कि मैं क्या लगा देता हूँ सिर्फ सोचा है लगाया सोचा है तो इस बतल लगाया यहां इस यहां से यहां तक क्या बोलते है क्या बोलते है वैने सिच्वेशन दिमांड्साभर immediate action it takes some time before we really respond such में तुम कहां लगाए हो यहां पर और तब तक तुम्हारा दिमाग क्या किया सोचा तो कुछ दूरी चल लोगे तुमने सोचा कि मुझे क्या लगाना चाहिए ब्रेक बड़ तुम्हारे पाउं जितनी देर में ब्रेक लगाते तब तक में तुम कितना दूरी चल चुके थे इस कितना दूरी चल चुके है बोलो रप्तार किती है तुमारी यू अब तुमने यहां पर ब्रेक क्या लगाया अब ब्रेक लगाए तुरंत रुकेगी नहीं अब यहां से यहां क्या होने वाला है कामी अभी तक तुमारे पास यहां पर कोई एक्सेलरेशन जिन्दा नहीं है तुमारी गाड़ी समझो चल देए उसे मैंने बोला है कि A से चल रही है नेस जिसे चल रही है और यू से चल रही है और एभी 0 है तो सिंपल डिस्क्रेस्मेंट निकालने के लिए क्या होता है वेलोसीटी इन्टु टाइब है वेलोसीटी इन्टु तो सिंपल बताहिए यहां पर रियेक््सेन टाइम के लिए चैनलिक होंगा में बताओ अरे हैं बेलोसीटी टूद की टिदिट रहें यू मधू इन्टू टाइब करता है तो बताओ टान क्या हो जाएगा सुरी एदिश्विनल सेलिटी इन्टू उंगे टीम्द डिश्य मैं तो सिंपना अपोन में चमकर क्या है क्या है यह स्टॉपिंग डिस्टेंस है नहीं जितनी तुम चल लिए ब्रेक लगाने से पहले तो अब ब्रेक लगाए तो तुम कित्ती दूरी चलोगे कुछ माल लिया इसको बोलेंगे इस्टॉपिंग डिस्टेंस क्या बोलेंगे इस्टॉपिंग का नहीं समझी है नहीं तो गरबर हो जागा सब इस्टॉपिंग डिस्टेंस तुम ने जब ब्रेक लगाया और फैनली जब तुमारी वेलोशिटी क्या हो गई जीरो क्या होगी भाया जीरो इन दोनों की बीच की दूरी जो तुम चलें उसको क्या बोलते हैं stopping distance कौन जाप लगाएं लगांगें वी स्कार बराबर यू स्कार प्लस टुगर्स पुछो क्यों क्योंकि अब यहां डी एक्सलेशन आ चुका है अब यहां क्या चुका है डी एक्सलेशन जिसको क्या बोलते हो और किदर की ओर पीछे की ओर ब्रेक लगाना ही मतलब आपका स्पीड को क्या कर रहा है कम कर रहा है और यहां से यहां कोई एक्सलेशन नहीं था तो स्पीड तो क्या रहेगी सेम तो यहां पर स्पीड क्या थी यू ही थी क्या थी भाईया कंसेप समझे अब बताओ क्या distance के लिए इन दोनों के बीच में लगे हैं वी फाइनल क्या कर दिया जीरो का स्कॉर यू स्क्वार प्लस टू एक है माइनस का एंटू इसको इसको इसल लिगा जाओगे बताओ ह्ट्वार क्या बना है यू स्टॉपिंग इसप्ट इसको इसटोपिंग्ट क्या कोई तकलीफ एक क्या है stopping time बच्चा mostly यही दुनों जानता है reaction time stopping distance सवाल है stopping time बच्चा क्या करेगा reaction time लगा देता है stopping distance वा जब तुम brake apply किये और जब गाड़ी जाके रुकी इनके बीच का देखोना वन ब्रेक्स अप्लाइट विए मोविंग वर्किल दिस्टेंस इट्रेवल्स विफोर इस्टॉपिंग इस्कॉल stopping stopping time time in दोनों के बीच में आएगा या इन दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में अब यहां पर क्या चाहिए टाइम तो वी वरावर यू प्लस नहीं आ रहा है बोलो वी वरावर यू प्लस वी क्या कर दोगे और यहां पर किसका माइनस का तो बताओ सिंपल यहिए अधर आजागा तो एस्टापिंग पामेट गोल दूँं क्या इस्टापिंग टाइम को मेंगे केपिटल टी बोलो भाई तो पताओ किंटा आगे अब एटी बगावर यू तो बताओ इस्टापिंग टाँट किंटा आ गे वावर यू बाए यहां पहें कि यह तीन बाते होती है कि खत्म थियोरी बस यह यह थियोरी इस वाल में मैंने सोचा ब्रेक लगाऊंगा जब तक मैं सोचा मेरी गड़ी चलके कहीं और पहुंच गई और जो चली इस टाइम में जो टाइम लगा मुझे ब्रेक अप्लाई करने में देडिस कोल रियक्शन उस बक्त कोई एक्सेलेशन जिंदा तो सिंपर डिस्प्लेस्मेंट बरावर वेलोसिटी इंटू जैसे मैंने ब्रेक अप्लाई किया जिंदा हो गया कौन एक्सेलेशन और किधर की और पीछे की और अब जैसे जाकर रुखेगा इन दोनों की बीच की दूरी को बोलते हैं स्ट डॉनों के लिए आपको यह सामने फॉर्मूल है तैयार हो चुके हो तो पेन उठा लीजी है चल बहुत कितना बज़ रहा है दस पांच है ना दस पंद्रह तक अपसे क्लास होगी कि चलो जल्दी बताओ कि यह वाला सवाल कि दो सवालें इस पर कर दो चले जाओ खटाक से दस साथ हो रहे हैं जबरदस्ती दस पंद्रह हो रहे है जल्दी करिए कि फिल इन दब लेंग से भर दो इसको जल्दी से कि देखना कितना टाइम लगे लगिए कि हमने पूछा कितना option देखो आंसर बताओ में चाहिए पॉस्टन पढ़ओ आंसर बताओ अरे option नहीं है इसको फिल इन दब्लेंग करना है यह पंगले है क्या वे कि रहे वेलसिटी बिकम्स डेवल एडिटाइशन बिकम्स बिकम्स दैनि स्टॉपिंग डिस्टेंस विल ब इस थरीके से बताना आपको कितने टाइमस एक गुणा दो घुने चार गुणे पांच गुने चे गुने अन्सर ब्लाइट में अब गलती करते हैं क्या हम ट्व टाम्स कर देयता अब इस सुनों इस्टॉपिंग डिस्टेंस पुछाय ना स्टॉपिंग डिस्टेंस का फर् रिटाइडेशन क्या कर दियो तो a by 2 अब जड़ा चेक करो इसको क्या बना यह टू स्क्वार 4u स्क्वार अब उन में बोलो अब जड़ा देखना से सिम्पल एस क्या होए सिम्पल इस क्या होता था यूइस्कॉयर वाइव यह कित्ता है 4u स्क्वार वाइए सोचो कैसे हो कितना टाइमस हो गया देखो इसमें कितना मल्टिप्लाय कर दोंगे तो यह बन जाएगा आठ कर दूं कितना कर दूं तो आंसर है एक टाइमस तुम्हें चमका ही नहीं क्या बोला अरे ये सिंप सुनो सुनो इनिसियल जब यू कितना था यू और एक्सेलिशन कितना होता ए तो इस्टॉपिंग डिस्टांस का फॉर्मुला क्या था यू स्क्वार वाय टू है तो 8 गुनने म Sum2 कर तो यूं कितना हो एक कित्ता करुं कै तो कित्ते कमल्टीप्लाय करूं कि क्या जाया यू स्कूर्वे टूरा है नुए टूर्य इसमें कित्ते मुने करो इसमें यह तो कित्त्ता हो यूल कर क्या करना पूरेगा मल्टिपले एक लाज सबाल करने जी और सुने जैसे इस बार सही दिदिनान सब्सक्राइब इस ड्रावर किया था फर्मूला यू स्कॉर वे टू एक की वेले सेटी है यू एक की किती है दोनों के लिए सेम क्या रखाय उसने घड़ा देखो एंच डैस किसके डैकली प्रफिशनले प्रेटा यू स्कॉर्फ टूंकि ये तो तुमने क्या कर दिया सेम और टूत ओल्रेट यह आपको याद होने चाहिए देख लो तुमारे सामने डाइरेक्ट पॉस्टन बना दियागे तो किता हो गया यह सब्सक्राइब कितना है यू स्कॉयर अपॉन में 16 यू स्कॉयर तो कितना हो गया वन इस्टू अभी आज यहीं तक है यह आपका हूंवर क्या है यह प्यारा सा सवाल है और यह सवाल आंसर आपको रटे होने से हैं एलवा इसी सवाल में था पर चलो कोई वातनी की ट्राइम हो गया है याद किर। आलफा वीनाले वाले एक सवाल होता है वह हमें साल तकॉर दे आलएस से और वह की जहोंगे सब्सक्राइब ठीका भी यह ओमर्क है ओके काम तो सुन लिजे वे कहां तक दे दिया था इलेस्ट्रेशन में कहां तक नहीं सॉल एक्जाम्पल में 15 तक दिया था आज जा करके कर लिजेगा इस्टॉपिंग डिस्टेंस सब पढ़ा लिए न 16 17 18 और जैस्ट रूइट कर लिजेगा जा करके जरूइट इलेस्टेशन 16 17 18 और ज़्यूट आप किजिएगा ज़्यूट पोर ज़ूट फॉर ज़्यूट ज़्यूट फॉर इल्सटेशन 16 17 18 और एक्सरसाइज में कहां तक आउं 40 तक तो आप बिटाजी कर लेना आप कर लेना बोल दूं अच्छे हैं आप कर लेना करना कि 60 तक करना इसमें अगर कोई ड्रॉफ वाला के साइगा मोशन अंडर ग्रेविटी वाला तो छोड़ देना 41 से लिए करके 60 तक 20 कोशन और जो कोशन है 23 23 30 कोशन हो गये और 30 कोशन तो बनता है ठीक है कि आज क्या जितना पढ़ायें उसके काम दिया हूं आज क्या पर दीजिए आज कर दीजिए कर दो कर दो